Photoshop में आज के क्लास में हम सीखने वाले हैं इमेज मेनू के अंदर दिए हुए विकल्पों के बारे में। इसमें सबसे पहले आप देख सकते हैं मोड का विकल्प दिया गया है। मोड में आप देख सकते हैं यहाँ पे हम अपने फ़ोटो का मोड बदल सकते हैं। यहाँ से हम bit map, grey scale, R G B, C M Y K और लैब कलर जैसे ऑप्शन का प्रयोग कर सकते हैं। आपको याद होगा जब Photoshop में आपने नई फाइल को खोला था उस समय आपको मोड बदलने का विकल्प यहाँ पे दिया हुआ था, यानी आप नई फाइल बनाते समय उसका मोड क्या रखना चाहते हैं। यहाँ देखेंगे पांच तरह के मोड आपको यहाँ पे मिलते हैं, bit map, grey scale, R G B colour mode, C M Y K colour और लैब कलर। यानी आप नई फाइल को बनाते समय उसका मोड क्या रखना चाहते हैं उसको आप यहाँ से सेट करते थे। ठीक वही चीज़ अगर आपने पहले से कोई फाइल बना लिया है और उसका अगर मोड बदलना चाहते हैं तो उसके लिए इमेज मेनू के अंदर आपको विकल्प मिलेगा, मोड का विकल्प यहाँ पे मिल जाएगा। यहाँ देख सकते हैं सबसे पहले ग्रे स्केल का ऑप्शन दिया गया है। अगर आप इस मोड का प्रयोग करते हो तो आपका फोटो ग्रे स्केल बद-, कलर में बदल जाएगा। आप यहाँ देख सकते हैं कि आपका फोटो आरजीबी कलर मोड में था, अभी ये ग्रे स्केल कलर मोड में चेंज हो गया। यहाँ पे आपको मोड दिखा रहा है। मैं इसको अंडो कर लेता हूँ। इसके बाद आप इमेज मेनू के अंदर आप देख सकते हो मोड के अंदर यहाँ पे आपको अगर ग्रे स्केल सेलेक्ट करते हो तो इमेज के अंदर यहाँ पे मोड में यहाँ बिट मैप का भी ऑप्शन देता है। यहाँ पे बिट मैप का मतलब है कि फोटो को ब्लैक और व्हाइट में चेंज करना। ग्रे स्केल में आपके सामने दिखाई दे रहा है। अगर हम बिट मैप को सेलेक्ट करते हैं तो हमारा फोटो यहाँ पे आपको आउटपुट रखना है, यहाँ पे पिक्सल को रखना है और जैसे यहाँ पे आप ओके करेंगे आपका फोटो कुछ इस तरह बिट मैप में बदल जाएगा, यानी छोटे-छोटे ये डॉट्स में, बिट्स में आपको दिखाई देगा। यानी आप यहाँ देख सकते हो कि आपका फोटो बिट मैप में चेंज हो गया और यहाँ पे फोटो कुछ इस तरह आपको दिखाई देने लगी है। अगर हम चाहते हैं कि अपने फ़ोटो का मोड हम बदल के यहाँ पे बिट मैप कर दें तो कुछ इस तरह के विकल्प आपको देखने को मिल जाएगा। तो अंडू कर लेते हैं। इसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हो इमेज के अंदर मोड के अंदर यहाँ पे आरजीबी कलर मोड का ऑप्शन दिया है। एक्चुअली हमारा फोटो पहले से ही आरजीबी कलर मोड में है। आरजीबी कलर मोड का मतलब ये है कि जहाँ पे फोटो रेड, ग्रीन और ब्लू से बने। आर का मतलब है रेड, जी का अर्थ है ग्रीन और बी का अर्थ है ब्लू। अगर आपको फाइल को अपने COMPUTER के अंदर ही रखना है, COMPUTER स्क्रीन के ऊपर ही देखना है, तो आप आरजीबी कलर मोड का इस्तेमाल करेंगे। अगर आप किसी वेबसाइट के लिए बैकग्राउंड बना रहे हो या किसी वेबसाइट के ऊपर फ़ोटो को अपलोड करने वाले हो तो वहाँ पर भी आप इस आरजीबी कलर मोड को रख सकते हो।
ध्यान देना है कब आपको आरजीबी कलर मोड यूज़ करना है। और यहाँ देख सकते हैं सी एम वाई के भी दिया हुआ है, कब आपको सी एम वाई के कलर का इस्तेमाल करना है ये हम आपको बताते हैं। तो आरजीबी कलर में आपको बताना चाहते हैं कि अगर आरजीबी कलर मोड को सिलेक्ट करते हो तो आपका फोटो तीन रंग के मिश्रण से बनेगा, यानी R for red, G for green, B for blue. हम यहाँ पे दिखाना चाहते हैं कि आरजीबी का मतलब यहाँ पे क्या होता है। यहाँ देखिए आरजीबी जहाँ पे फोटो रेड, ग्रीन और ब्लू से बने। यहाँ देख सकते हैं, मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, ये आपका रेड है, ये आपका ग्रीन है और ये आपका ब्लू है। इन तीन रंग के मिश्रण से अगर कोई रंगीन इमेज बनती है तो वो आरजीबी मोड कहलाती है। आप देख सकते हैं आपकी फ़ोटो के अंदर कुछ इसी तरह के कलर का इस्तेमाल किया गया है और फोटो आपको इस तरह दिखाई दे रहा है। यानी अगर आपको COMPUTER में ही फ़ोटो को रखना है, प्रिंट आउट नहीं करना है, उसको आप किसी पेज को डिज़ाइन करते समय आप फोटो को लगाना चाहते हो, किसी वेबसाइट के ऊपर लगाना चाहते हो, तो आप आरजीबी कलर मोड का इस्तेमाल करेंगे। यहाँ आप एक चीज़ और देख सकते हैं कि अगर आप मोड में जाते हो और इसको आप सी एम वाई के कलर को यूज़ करते हो तो यहाँ आपकी फ़ोटो का मोड बदलकर सी एम वाई के कलर कर दिया जाएगा। इसका मतलब है कि यहाँ पे चार रंग के मिश्रण से इमेज आपको बनेगी और वो प्रिंट आउट करते समय इसी कलर मोड का इस्तेमाल करेगी सी एम वाई के। आजकल जितने भी पोस्टर बैनर आपके छपते हैं, जितने भी फ्लैक्स वर्क हैं, ऑफसेट प्रिंटिंग है, उसमें इसी कलर मोड का इस्तेमाल होता है। अगर आप इस फोटो को प्रिंट आउट के लिए तैयार कर रहे हो तो यहाँ पे आपको कलर मोड सी एम वाई के रखना पड़ेगा, क्योंकि इसमें चार रंग के मिश्रण से इमेज आपको दिखाई देगी। जैसे हम इस पे क्लिक करेंगे हमारा फोटो यहाँ पे इमेज के अंदर मोड के अंदर आते हैं और हम यहाँ पे अगर सी एम वाई के पे क्लिक करते हैं तो आप यहाँ देखेंगे कि हमारे फोटो का जो कलर मोड है वो सी एम वाई के कर दिया गया। सी एम वाई के मैं दिखाना चाहता हूँ, आप यहाँ पे क्लिक करिएगा और यहाँ पे सी एम वाई के का मतलब समझिएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो आपके सामने सी एम वाई के पेज खुला है, जिसमें ये आपका सियान है, ये आपका मैजेंटा है, ये आपका येलो और ये आपका ब्लैक है। यानी सी एम वाई के इन चार रंगों के मिश्रण से जहां इमेज बने उसको हम क्या कहते हैं, सी एम वाई के कलर मोड कहते हैं। अगर आप इस तरह के कलर मोड का इस्तेमाल कर रहे हैं तो प्रिंटर इसी कलर मोड का इस्तेमाल करता है। प्रिंटिंग करते समय हमको हमेशा फ़ोटो को इसी कलर मोड का इस्तेमाल करना चाहिए। इसमें मोड के अंदर आप यहाँ पे बहुत सारे विकल्प आप देख सकते हो, लेकिन इसमें सबसे अच्छा जो विकल्प हमने बताया कि आप अपने फ़ोटो को ग्रे स्केल में बदलना चाहते हो तो आप यहाँ से ग्रे स्केल, आरजीबी कलर में बदलना चाहते हो तो आरजीबी कलर, और सी एम वाई के कलर मोड का इस्तेमाल करना चाहते हो तो आप सी एम वाई के कलर मोड का इस्तेमाल कर सकते हो। तो यानी यहाँ से हम अपने फ़ोटो का मोड बदल सकते हैं।
ओके, इमेज मेनू के अंदर अगला आप विकल्प देख सकते हैं एडजस्टमेंट का दिया गया है और मैंने इसका पूरा वीडियो पार्ट वाइज दे रखा है, मैंने इसका अलग से वीडियो बना रखा है। एडजस्टमेंट के आप देख सकते हैं कि यहाँ पे चार भागों में बटा हुआ है। ये लेवल के विकल्प हैं, ये ह्यू और सेचुरेशन के विकल्प हैं कलर को चेंज करने का, और ये इन्वर्ट और वेरिएशन के विकल्प दिए गए हैं। इनका मैंने अलग से वीडियो बना रखा है, उसका भी लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से जाकर देख सकते हैं। चलिए आगे चलते हैं, हम डुप्लीकेट के बारे में बात करेंगे। अगर हम अपने फाइल को डुप्लीकेट करना चाहते हैं, अगर हम चाहते हैं कि इस फोटो फाइल का हम कोई डुप्लीकेट फाइल बना लें, तो इसके लिए आपको यहाँ पे डुप्लीकेट नाम का विकल्प मिलेगा। हम चाहते हैं कि ओरिजिनल फाइल में कोई चेंजिंग ना हो, कोई बदलाव ना हो, तो इसके लिए हम डुप्लीकेट ऑप्शन का प्रयोग करके इस फाइल का डुप्लीकेट कर लेंगे। यहाँ देख सकते हैं डुप्लीकेट और यहाँ पे एज कह रहा है। आप यहाँ पे जो भी नाम देना चाहते हैं वो आप यहाँ पे नाम देकर एक्स वाई जेड और जैसे आप ओके बटन पे क्लिक करेंगे आपके सामने उसी फाइल का देख सकते हैं एक्स वाई जेड ये डुप्लीकेट बन गया है। अब आप इसमें कोई भी चेंजिंग ना करते हुए ओरिजिनल फाइल है, आप नहीं चाहते हो कि इसमें हम बदलाव करें तो इस फाइल को यहाँ से कट कर दीजिएगा। यहाँ से आप कट कर दीजिएगा और इसके ऊपर आप जो भी वर्क करना चाहते हैं आप कर सकते हैं। तो इस तरह हम किसी भी फाइल का डुप्लीकेट बनाना चाहते हैं तो आप ये काम कर सकते हैं। इमेज मेनू में अगला विकल्प आप देख सकते हैं। इमेज मेनू के अंदर अप्लाई इमेजेस का विकल्प दिया गया है। यहाँ आप अपने फ़ोटो के अंदर अलग-अलग लेयर और चैनल पे वर्क करते हुए, ब्लेंडिंग ऑप्शन का प्रयोग करते हुए और ओपेसिटी का प्रयोग करते हुए फ़ोटो में आप अलग-अलग बदलाव देख सकते हैं। तो सबसे पहले आप देखें यहाँ पे आपने जो सोर्स फाइल सेलेक्ट किया है उसका नाम दिखा रहा है। अगर आपने लेयर बनाया होता तो यहाँ लेयर भी हम सेलेक्ट कर सकते थे और यहाँ पे चैनल में आपको चार रंग के चैनल दिखाई दे रहा है। अगर आपकी फ़ोटो आरजीबी में होती तो यहाँ पे तीन रंग के चैनल दिखाई देते और अगर आपकी फ़ोटो जैसे अभी हम दिखाना चाहते हैं, आइए हम इसका ज़रा मोड बदल देते हैं और मोड बदल के आपको दिखाते हैं। अगर आरजीबी में कर लेते हैं तो अब आप इमेज के अंदर आते हो और अप्लाई इमेजेस पे जब आओगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं चैनल में तीन रंग के चैनल आपको दिखाई दे रहे हैं। तो आपकी फ़ोटो चाहे सी एम वाई के में है या चाहे आरजीबी कलर मोड में है, आपको यहाँ पे ये चैनल का विकल्प दिखेगा। आपको यहाँ से रेड, ग्रीन और ब्लू के चैनल को आपको सिलेक्ट करते हुए फोटो में बदलाव को देखना है। अब यहाँ देखिए, अगर हम आरजीबी कलर को सिलेक्ट करते हैं, आरजीबी चैनल को सिलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे ब्लेंडिंग का ऑप्शन आता है। ब्लेंडिंग में यहाँ पे देख सकते हैं normal, darken, multiply, colour burn जैसे विकल्प आपको यहाँ पे बहुत सारे ब्लेंडिंग के विकल्प मिलेंगे, आप इसमें से सिलेक्ट कर सकते हो। फिलहाल मैंने यहाँ पे लीनियर या कलर बर्न ऑप्शन का प्रयोग किया, फोटो में इफेक्ट आप देख सकते हो। इसके अलावा यहाँ देख सकते हैं हार्ड लाइट का भी ऑप्शन दिया है। अगर आपको लग रहा है कि हमारे फ़ोटो के अंदर कुछ ज़्यादा ही लाइट शो कर रहा है तो आप इसकी ओपेसिटी को यहाँ से कम कर सकते हो। ओपेसिटी को आप यहाँ पे 10, 20 या 50 आप यहाँ पे कर दीजिए और फ़ोटो में इसका इफेक्ट आप देख सकते हो।
इसी तरह अगर आप आरजीबी में बदलाव न करके अगर आप केवल रेड में बदलाव करना चाहते हो तो आप देख सकते हैं फोटो में लाल कलर में चेंजिंग आपको दिखाई दे रही है। यहाँ से चैनल को सिलेक्ट करने के बाद ब्लेंडिंग ऑप्शन को सिलेक्ट करना है और यहाँ पे देखिए कलर डॉज का ऑप्शन दिया है। फिर से हम बताएं ये ओपेसिटी को आप यहाँ पे कम कर लीजिएगा, 10, 20, 5 जो भी आपको करना है। कलर डॉज के अलावा यहाँ पे देखिएगा लीनियर लाइट का भी ऑप्शन दिया है, यानी तरह तरह के ब्लेंडिंग ऑप्शन का प्रयोग करते हुए इसमें जो विकल्प आपको दिए गए हैं आप अपने फोटो के ऊपर उसका इफेक्ट देख सकते हैं। तो अच्छा विकल्प है, आप इसको प्रयोग कर सकते हो। इतना करने के बाद आप यहाँ पे इमेज मेनू के अंदर आप देख सकते हो यहाँ पे अप्लाई इमेजेस के बाद कैलकुलेशन का विकल्प दिया गया है। आपको बता दें अप्लाई इमेजेस और कैलकुलेशन एक जैसे विकल्प हैं, अंतर बस इतना है कि apply images colourful RGB colour mode या सीएमवाई के कलर मोड में काम करता है, जबकि यहाँ पे ये आप देख सकते हैं कि आपकी फ़ोटो को ग्रे स्केल में बदल दिया गया है। अब यहाँ भी आप देख सकते हैं सोर्स वन दिया है, सोर्स वन और सोर्स टू, यानी सोर्स वन जिससे आपको अपनी फाइल को सिलेक्ट करना है। चैनल में आपने रेड ग्रीन ब्लू जो भी आपने सिलेक्ट किया है आप यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। सोर्स टू से भी आपको यहाँ पे अपने फाइल का नाम, उसका लेयर, चैनल में आपको यहाँ पे जो भी चैनल रखना है रख लीजिए। इसके बाद ब्लेंडिंग ऑप्शन पे यहाँ देखिए बहुत सारे विकल्प आपको दिखाई दे रहे हैं। यहाँ से हम अलग-अलग ब्लेंडिंग ऑप्शन का यूज़ करते हुए, ओपेसिटी का प्रयोग करते हुए हम फोटो में तरह-तरह के प्रभाव डाल सकते हैं। ये होता है कैलकुलेशन, जिसका प्रयोग आप अपने फोटो के ऊपर कर सकते हैं। ग्रे स्केल में अलग-अलग तरह के इफेक्ट डालने के लिए आप इस तरह के विकल्प प्रयोग कर सकते हो। इमेज मेनू में अगला विकल्प आप देख सकते हैं, कैलकुलेशन के बाद इमेज साइज का ऑप्शन दिया गया है। अगर हम चाहते हैं कि अपने फ़ोटो में इमेज साइज़ यानी फ़ोटो की साइज़ को हम बदलें तो इसके लिए आपको ये विकल्प मिल जाएगा इमेज साइज़ का। यहाँ देख सकते हैं कि पिक्सल डायमेंशन दिखा रहा है जिसमें विड्थ और हाइट यहाँ पे दिया हुआ है और यहाँ पे इसकी विड्थ हाइट यहाँ पिक्सल में दिखा रहा है और इसके आगे एक लॉक का सिंबल दिख रहा है। लॉक का सिंबल दिखाई देने का मतलब है कि अगर आप विड्थ में बदलाव करते हो तो हाइट में बदलाव होगा और हाइट में अगर बदलाव करते हो तो विड्थ में बदलाव होगा। इसका मतलब ये है कि एक निश्चित अनुपात में हमारा फोटो का विड्थ और हाइट बदलेगा। ये लॉक लगा होने का मतलब यही है कि एक निश्चित अनुपात में आप फोटो बदलेगा, यानी विड्थ बदलेंगे तो हाइट बदलेगा, हाइट बदलेंगे तो विड्थ बदलेगा, इससे हमारा फोटो खराब नहीं होगा। यहाँ आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे डॉक्यूमेंट साइज में विड्थ और हाइट का विकल्प दिया गया है और इसका जो स्केल है वो इंच में दिखाई दे रहा है और इसके आगे भी स्केल आप देख सकते हैं कि यहाँ एक लॉक का सिंबल दिखाई दे रहा है। इसका मतलब है कि अगर आप इंच में विड्थ को बदलते हो और हाइट को बदलते हो तो आप यहाँ से दोनों, जैसे हमने ऊपर विड्थ में दिखाया उसी तरह आप विड्थ और हाइट को यहाँ पे, यानी विड्थ बदलेंगे इंच में तो हाइट भी बदलेगा और हाइट बदलेंगे तो विड्थ भी बदलेगा।
तो अगर आपको यहाँ समझ में नहीं आ रहा है कि ये कितना पिक्सल कितना इंच होगा तो आप उस माप को यहाँ पे बदल सकते हो। साथ ही मैंने कहा कि इस माप को भी अगर आप चाहते हो इंच के अलावा centimetre, millimetre, points, percentage, picas, column जैसे विकल्प का आप प्रयोग करते हुए आप स्केल को भी चेंज कर सकते हो। तो फिलहाल मुझे इंच ही रहने देना है। इसके बाद यहाँ रिजोल्यूशन का विकल्प दिया है, यानी फ़ोटो का रिजोल्यूशन क्या होगा। फोटो में रेजोल्यूशन बढ़ाने का मतलब है कि फ़ोटो की क्वालिटी को चेंज करना, यानी जितना अधिक रेजोल्यूशन रखेंगे फ़ोटो की क्वालिटी उतनी ही बेहतर होगी। तो हम पहले आपको यहाँ पे चेंज करके दिखाते हैं कि जैसे हम वेट्स को बदलेंगे, वेट्स देखिएगा यहाँ 236 है, हम इसको 300 कर देते हैं तो 300 करने पे देखिएगा हाइट ऑटोमेटिक बदल के 400 हो चुका है। और ये काम देखिए यहाँ भी चेंज हुआ है। अभी फिर से देखिए, अगर मैं इसको चेंज कर रहा हूँ तो हाइट भी बदलेगा, विड्थ भी बदलेगा और यहाँ भी विड्थ हाइट में बदलाव होगा। तो इसको अगर हम 400 कर दें, 400 कर दें तो आप देखें यहाँ पे नीचे हाइट 534 हो गया, विड्थ यहाँ पे 2 इंच हो गया और हाइट आपका 2.669 इंच में हो गया। ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि हमने बताया कि लॉक लगा हुआ है और ये लॉक कहाँ से दिखाई दे रहा है, तो यहाँ देख सकते हैं कांस्टेंट प्रोपोर्शन का ऑप्शन दिया गया है, चेक लगा हुआ है, इसका मतलब है कि लॉक काम कर रहा है, यानी एक अनुपात में ये दोनों विकल्प वेट्स और हाइट चेंज होगा। अगर हम इसको हटा दें तो लॉक हट जाएगा। इसका मतलब है कि अगर हम वेट्स बदलेंगे तो हाइट में कोई अंतर नहीं होगा। हाइट चेंज करेंगे तो वेट्स में कोई बदलाव, जो वेट्स है वेट्स ही रहेगा, हाइट में आपको जो रखना है रख सकते हो। तो यहाँ से अगर हम देखिए, अगर हम चाहते हैं कि केवल वेट्स को चेंज करें तो आप देखें यहाँ पे अगर वेट्स को चेंज किया तो हाइट में कोई बदलाव नहीं हुआ, केवल वेट्स ही चेंज हो रहा है। इसी तरह अगर हम यहाँ पे वेट्स की बजाय हाइट को चेंज करते हैं इंच में, यहाँ पे अगर इसको हम 5 ले लेते हैं तो देख सकते हैं वेट्स में कोई बदलाव नहीं हो रहा है, क्योंकि हमने इस विकल्प को जो हमने एक्टिव किया था, इस विकल्प को हमने यहाँ से हटा दिया है, चेकआउट कर दिया है, जिसकी वजह से अनुपात आपको दिखाई नहीं दे रहा है। तो अगर आप इस तरह के विकल्प प्रयोग करते हो और देखिए ओके करते हो तो फोटो इस तरह आपको दिखाई देने लगेगा। मैं थोड़ा सा इसको जूम आउट करता हूँ, यहाँ देखिए फोटो में हाइट कुछ ज़्यादा दिखाई दे रहा है। लेकिन यही काम अगर आप इमेज के अंदर, इमेज साइज के अंदर जाते हो और कंस्टेंट प्रोपोर्शन को आप यहाँ पे अगर एक्टिव कर देते हो तो हमने कहा कि अगर आप वेट्स बदलेंगे तो हाइट भी बदलेगा। अब यहाँ देखिए, मैं अगर वेट्स को बदल के 4 कर दिया तो ऑटोमेटिक जो है हाइट इसका बढ़ के 6.67 हो चुका है। ओके करके देख सकते हैं, फोटो में कुछ इस तरह जो है बदल सकते हो, बदलाव कर सकते हो। तो इमेज का साइज बदलने के लिए ये सबसे इंपॉर्टेंट विकल्प होगा, आप यहाँ से इमेज की साइज को चेंज कर सकते हो। इमेज मेनू के अंदर अगला विकल्प आप देख सकते हैं कैनवस साइज का दिया गया है। कई बार ऐसा होता है कि हम फोटो बनाने के लिए बड़ी फाइल खोलते हैं, लेकिन उसमें फ़ोटो का जो मुख्य आकार होता है वो छोटा होता है। अगर हम चाहते हैं कि फ़ोटो का मुख्य आकार बदलें तो इसके लिए हमें कैनवस साइज नामक विकल्प का प्रयोग करना होगा। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, आप यहाँ देख सकते हैं करंट साइज आपको दिखा रहा है, यानी आपकी फ़ोटो की जो करंट साइज है विड्थ में आपको यहाँ पे दिखा रहा है और हाइट में इतना इंच देख सकते हैं। यहाँ पे आपको फोटो के मुख्य आकार को बदलने के लिए यहाँ पे कैनवस साइज में न्यू साइज नामक विकल्प दिया गया है, जहाँ से इसका विड्थ और हाइट को हम बदल सकते हैं। फिलहाल जो करेंट विड्थ है आपको यहाँ दिखा रहा है और आपसे कह रहा है कि आप अपने फ़ोटो का जो मुख्य साइज है कैनवस का उसको कितना रखना चाहते हो। तो यहाँ देख सकते हैं चार और छः इंच में है। मान लीजिए हम केवल विड्थ को चेंज करते हैं, यहाँ पे चार के बजाय हमने छः कर दिया। अब हाइट को हम वहीं रखते हैं। इसके बाद यहाँ देख सकते हैं एंकर का विकल्प दिया गया है, यानी फोटो में जो कैनवस साइज आप बढ़ा रहे हो उसके ऊपर फोटो का स्थान क्या होगा, यानी इस इमेज का लोकेशन कहाँ पे होगा उस कैनवस के ऊपर। यदि आप सेंटर पे क्लिक किए रहते हो और ओके करते हो तो जो आकार फोटो के अंदर बढ़ रहा है उसमें कैनवस में फोटो बीच में रहेगा और क्या होगा, राइट साइड और लेफ्ट साइड में आपका कैनवास साइज बड़ा हो जाएगा। मैं ओके करके यहाँ दिखाता हूँ और देख सकते हैं कि फोटो का पहले हमारा मुख्य साइज ये था, लेकिन अभी जो कैनवास साइज हमने बदला है उसमें दोनों तरफ आपको जगह कैनवास का दिखाई दे रहा है। अगर हम चाहते तो फोटो को एक साइड में कर सकते थे और इस कैनवास का जो भाग इधर की तरफ बढ़ा हुआ है उसको भी हम इधर ला सकते थे। तो अंडू कर लेते हैं, अंडू करते हैं। अंडू करने के बाद हम इमेज के अंदर आते हैं, दोबारा कैनवास साइज के विकल्प पे हम क्लिक करते हैं और फिर से हम इसको छः करते हैं, लेकिन अभी एंकर में फोटो की पोजीशन को हम लेफ्ट में रखते हैं। अब देखिएगा जो आपकी साइज यहाँ बढ़ी है विड्थ की, वो क्या होगी, फोटो के राइट साइड में आपको दिखाई देगी। ओके करते हैं और देख सकते हैं। इसी तरह आप अपने फोटो के अंदर फोटो की साइज़ को यानी कैनवास की साइज़ को चेंज करते हुए फाइल का जो मुख्य आकार है उसको बदल सकते हैं। अगर हम इसको आठ कर दें और आठ करने के बाद हम इसको इधर करके ओके करते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको जगह मिल गया है और यहाँ पर भी आप कोई फ़ोटो लाके रिप्लेस करके या मूव करके लाके रख सकते हो। इसके अलावा अगर हम हाइट भी चेंज करते हैं, मान लीजिए इमेज के अंदर जाते हैं, कैनवास साइज के ऊपर जाते हैं और अब की बार हम विड्थ के बजाय हाइट को बदलते हैं। मान लीजिए इसको हम छः के बजाय अगर हम आठ रखते हैं या दस रखते हैं तो अब हाइट को हम चेंज कर रहे हैं, ध्यान देना है। अब वो जगह किधर की तरफ बढ़ना चाहिए, नीचे की तरफ बढ़ना चाहिए या कॉर्नर पे बढ़ना चाहिए, उसकी सेटिंग आप कर सकते हो। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, इसको भी बढ़ा लेते हैं, इसको भी हम छः कर लेते हैं और इसको दस कर लेते हैं और फोटो का जो पोजीशन है वो हम इसको लेफ्ट टॉप कॉर्नर में रखते हैं। यानी आपका जो कैनवास साइज बढ़ेगा वो नीचे की तरफ बढ़ेगा, इस कॉर्नर पे बढ़ेगा और इधर की तरफ बढ़ेगा, यानी राइट साइड में। ओके करके आप देख सकते हो। तो अंडू कर लेते हैं। इमेज मेनू के अंदर अगला विकल्प आप देख सकते हैं और वो है कैनवास साइज के बाद रोटेट कैनवास का, यानी हम फोटो को हम अलग-अलग दिशा में घुमा सकते हैं। जिसमें सबसे पहले आप देख सकते हो 180 डिग्री नामक कमांड्स आपको मिल जाएगा। अगर आप इस पर क्लिक करते हैं तो फोटो सीधे जाए 180 डिग्री रोटेट कर जाएगा। आप यहाँ देख सकते हैं। अगर हम इमेज पे जाएं, दोबारा हम रोटेट कैनवास पे क्लिक करें और दोबारा जब हम इस पे क्लिक करेंगे तो 180 प्लस 180 फोटो फिर से सीधा हो जाएगा। इसमें आपको और भी विकल्प देखने को मिलेगा। रोटेट कैनवास में जाते हो तो यहाँ पे 90 डिग्री सी डब्ल्यू नामक विकल्प दिया गया है। सी डब्ल्यू का मतलब है क्लॉकवाइज। अगर हम अपने फोटो को घड़ी की दिशा में 90 डिग्री तक घुमाना चाहते हैं तो आप इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, फोटो घड़ी के चलने की दिशा में 90 डिग्री रोटेट कर जाएगा। अगर मान लीजिए कि फोटो आपका ऐसे ही है और हम चाहते हैं कि इसको घड़ी की विपरीत दिशा में 90 डिग्री घुमा दे तो ये सीधा हो जाएगा। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, इमेज के अंदर रोटेट कैनवास के ऑप्शन देखें, यहाँ पे 90 डिग्री सी सी डब्ल्यू, यानी सी सी डब्ल्यू का मतलब है काउंटर क्लॉकवाइज, घड़ी के चलने की विपरीत दिशा में फोटो को 90 डिग्री घुमा देना। अगर हम इस पर क्लिक करते हैं तो हमारा फोटो 90 डिग्री घड़ी के विपरीत, यानी घड़ी के चलने की विपरीत दिशा में घूम जाएगा और फोटो सीधा हो जाएगा। इस तरह के विकल्प का हम प्रयोग करते हुए फोटो को किसी भी दिशा में किसी भी एंगल पे घुमा सकते हैं। अब देख सकते हैं अगला विकल्प यहाँ पे आर्बिट्री का दिया गया है। अगर आप फोटो को किसी निश्चित एंगल पर और किसी निश्चित दिशा में घुमाना चाहते हैं तो आप इस ऑप्शन का प्रयोग करेंगे जिसका नाम है रोटेट कैनवास। यहाँ देख सकते हैं एंगल का विकल्प दिया है, यानी कितने एंगल पे घुमाना है, और यहाँ पे भी वो विकल्प आ रहा है सी डब्ल्यू और सी सी डब्ल्यू। अगर आप अपने फोटो को 10 डिग्री घड़ी की दिशा में घुमाना हो तो आप यहाँ पे 10 डिग्री लिखें, सी डब्ल्यू लिखें और ओके कर दें। फोटो अपने घड़ी की दिशा में, घड़ी के चलने की दिशा में यहाँ देख सकते हैं घूम गया है। लेकिन अगर फोटो आपका ऐसे ही है तो हम क्या कर सकते हैं, इसको विपरीत दिशा में घुमा के फोटो को सीधा कर सकते हैं। तो इसके लिए हम फिर से कैनवास पे जाते हैं, आर्बिट्री पे जाते हैं, डिग्री वही रखते हैं सी सी डब्ल्यू और ओके कर देते हैं, फोटो हमारा सीधा हो गया।
इस तरह फोटो को रोटेट कर सकते हैं। अब इसमें इमेज के अंदर आप देख सकते हैं रोटेट कैनवास के अंदर एक विकल्प और है, वो है फ्लिप करने के लिए। दो विकल्प हैं, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकली। यानी फ़ोटो को अगर मिरर अवस्था में लाना है, फ़ोटो को अगर मिरर अवस्था में लाना चाहते हैं, जैसे हम किसी दर्पण के सामने अगर खड़े होते हैं तो प्रतिबिंब हमारा उल्टा बनता है, लेकिन साइज में वही, आकार में वही रहता है। आप फोटो को जरा ध्यान से देखिए, मैं थोड़ा सा जूम करता हूँ यहाँ पे ताकि आपको दिखा सकूं। फोटो को ध्यान से देखिए, फोटो में ये जो जैकेट के ऊपर आपको ये सिंबल जो दिखाई दे रहा है, अगर हम चाहते हैं कि हम फोटो को पलट दें तो ये वाला सिंबल जो है इधर की तरफ आ जाएगा, यानी फोटो पूरा मिरर अवस्था में आ जाएगा। ऐसा करने के लिए आप देखें, अगर इमेज के अंदर जाते हो, रोटेट कैनवास के ऊपर फ्लिप कैनवास हॉरिजॉन्टल पे क्लिक करते हो तो फोटो मिरर अवस्था में आ गई, यानी फोटो ऐसे थी और फोटो जो है सीधा ऐसे पलट गया है, जो इधर का शेप जो है, यानी फोटो में आप देख सकते हो हेयर स्टाइल भी देखिए। अभी मैं इसको फिर से सीधा करता हूँ और मैं इसको ऐसे करता हूँ। हेयर स्टाइल पे भी ध्यान दें, इस जैकेट के ऊपर भी आप ध्यान दीजिएगा, ये पूरा फोटो जो है फ्लिप कर जाएगा, मिरर अवस्था में आ जाएगा। अगर आप चाहते हो ऐसा करना तो आप देख सकते हो। तो इस तरह के भी विकल्प हम प्रयोग कर सकते हैं। इसमें इमेज के अंदर रोटेट कैनवास के अंदर फ्लिप कैनवास वर्टिकल का भी विकल्प दिया है, जो फोटो को वर्टिकली मिरर कर देगा, वर्टिकली मिरर अवस्था में ला देगा। तो हम इसको फिर से वर्टिकल मिरर के 180 पे भी ये सीधा हो जाएगा और वर्टिकली भी आप फ्लिप करके जो है इसको सीधा कर सकते थे। अब देख सकते हैं अगला विकल्प आपका जो है रोटेट कैनवास के सारे विकल्प आपने देखे। अगला विकल्प क्रॉप करने का दिया गया है। अगर फोटो में किसी खास हिस्से को आप काट कर निकालना चाहते हो तो आप क्रॉप ऑप्शन का प्रयोग कर सकते हो। क्रॉप टूल के बारे में हम आपको ऑलरेडी बता चुके हैं कि ये आपके Photoshop के टूल बॉक्स में क्रॉप नाम का टूल दिया गया है। इसके बाद फोटो के उस हिस्से पर माउस को ड्रैग करें जिसको आप क्रॉप करके निकालना चाहते हो। तो माउस का बायां बटन दबाना है और उस हिस्से को आपको सिलेक्ट कर लेना है जिसे आप काट कर निकालना चाहते हो। ये तो विकल्प हम जो है टूल से बता रहे हैं। अब जैसे देखिएगा, जैसे इंटर बटन को प्रेस करिएगा, फोटो का केवल वही भाग रह गया जिसे हमने क्रॉप टूल से सिलेक्शन किया था। अगर यही काम हमें इमेज मेनू के अंदर दिए हुए विकल्प क्रॉप से करना है तो कैसे करेंगे? तो इसके लिए सबसे पहले आप किसी भी टूल से आप सिलेक्शन कर लीजिए उस हिस्से को जिसको आप काट कर निकालना चाहते हो। हम सबसे पहले रेक्टेंगुलर मैरी क्यू टूल से आप इसको सेलेक्ट कर लेते हैं और सिलेक्शन करने के बाद इमेज मेनू के अंदर क्रॉप नामक ऑप्शन पे जैसे हम क्लिक करेंगे, फोटो देख सकते हैं क्रॉप कर दिया गया है, यानी सेम टूल काम कर रहा है क्रॉप की तरह जैसे हमने देखा। वीडियो थोड़ा बड़ा हो रहा है इसलिए इसका हम दूसरा पार्ट भी लेके आएंगे ताकि इमेज मेनू के अंदर जो विकल्प आपके दिए गए हैं उसको हम आपको बता सकें। तो उम्मीद है कि आज का क्लास आपको पसंद आया होगा, वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लें।